Hello everyone, very good morning all of you. आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं रोहित मिश्रा आप सभी का अपने RBS MAHAVIDYALAYA के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज स्टूडेंट्स मैं उम्मीद करता हूं बिल्कुल आप अच्छे होंगे और अपनी बिल्कुल पढ़ाई में बिल्कुल लगे होंगे। तो आज स्टूडेंट्स मैं B.Sc एग्रीकल्चर 3rd सेमेस्टर के स्टूडेंट की ए, क्लास को स्टार्ट करने जा रहा हूं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं सिलेबस की बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको सिलेबस बताऊंगा कि आपका पाठ्यक्रम क्या है, ठीक है। देखो, किसी भी जो है सब्जेक्ट को शुरू करने से पहले हम सबसे पहले उसके पाठ्यक्रम की बात करते हैं, ठीक है। पाठ्यक्रम से ये हमें पता चलता है, सिलेबस से ये हमें पता चलता है कि हमको पढ़ना क्या है, ठीक है। हम बहुत आगे पढ़ाई करते जाते हैं लेकिन सिलेबस की जानकारी हमको नहीं होती है, जिससे हम भटकते रहते हैं कि क्या पढ़ना है, कैसे एग्ज़ाम में आएंगे, कैसे क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहले हमको पाठ्यक्रम को जानकारी अवश्य रूप से होनी चाहिए कि हमारा सब्जेक्ट जो हम पढ़ रहे हैं उसमें 3rd सेमेस्टर में कौन-कौन से सब्जेक्ट हमको पढ़ने हैं और जो सब्जेक्ट हम पढ़ेंगे उसका पाठ्यक्रम पूरा क्या है, कैसे क्वेश्चन उसमें होते हैं, क्या-क्या टॉपिक है, क्या-क्या हमको पढ़ना है, क्या-क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो हमें थ्योरी और प्रैक्टिकल के सिलेबस की जानकारी अच्छी तरह से होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने से पहले, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम कोई भी एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है, चाहे वो कंपटीशन एग्ज़ाम हो चाहे एकेडमिक एग्ज़ाम हो, उसका हमें पाठ्यक्रम अच्छी तरह से पता होना चाहिए, उसका सिलेबस की जानकारी हमें, संपूर्ण जानकारी हमें सिलेबस की होनी चाहिए, ठीक है। कैसे पढ़ना है, क्या-क्या पढ़ना है, तो हम अच्छे से किसी भी एग्ज़ाम को हम क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। उसको हमको प-, उसको क्वालिफाई करने में हमें आसानी हो जाती है, ठीक, इधर उधर मुझे भटकना नहीं पड़ता है। तो इसीलिए स्टूडेंट्स हम सबसे पहले आपको, अ, B.Sc Ag 3rd semester के सब्जेक्ट के बारे में बताएंगे और क्या मैं सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा उसका सिलेबस में पूरा आपको बताऊंगा। तो आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को अपने। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे B.Sc एग्रीकल्चर 3rd सेमेस्टर के कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, क्या-क्या सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आपका जो पाठ्यक्रम होगा, आपका जो सेमेस्टर है B.Sc एग्रीकल्चर 3rd सेमेस्टर, B.Sc एग्रीकल्चर 3rd सेमेस्टर में कौन-कौन से सिलेबस आपको पढ़ने हैं। मोस्टली ये मैं प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया जो विश्वविद्यालय प्रयागराज में है उसके B.Sc Ag के पाठ्यक्रम के विषय में मैं जानकारी आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो यूनिवर्सिटी है आपकी प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय के अंतर्गत जो हमारा कॉलेज आता है उसके अंतर्गत B.Sc Ag पाठ्यक्रम का जो सिलेबस है वो मैं जो है आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले जो है हम बात करेंगे कि पहला जो सब्जेक्ट है, ठीक, हमारा पहला जो सब्जेक्ट है वो है crop production technology of kharif crop, ठीक है।
क्या है? Crop production technology first kharif crop, ठीक है। तो क्रॉप प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी का मतलब क्या हुआ कि फसल उत्पादन तकनीकी, फसल उत्पादन तकनीकी किस सीजन का? खरीफ क्रॉप का, ठीक है। खरीफ सीजन की फसल उत्पादन तकनीक। तो मोस्टली खरीफ, खरीफ क्रॉप्स के अंतर्गत खरीफ वाली फसलें कौन-कौन सी हैं? जैसे धान, ज्वार, बाजरा, मक्का, उर्द, मूंग, ठीक है। तमाम फसलें जो हैं जो खरीफ सीजन में उगाई जाती हैं उनकी उत्पादन तकनीकी है, उसके बारे में हम इसमें जो है वो अध्ययन जो है वो करेंगे, ठीक है। कि जो खरीफ फसलें हैं उसको कैसे, जो उसकी कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस हैं, जो उसको उगाने के तरीके हैं, जो उसमें शस्य क्रियाएँ क्या-क्या की जाती हैं, उसके बारे में पूरा डिटेल से हम इसमें अध्ययन जो है वो करेंगे, ठीक है। तो ये हम इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। इसका जो है जो जो इसका इंटरनल एग्ज़ाम होगा वो 30 नंबर का होगा, ठीक है। और जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा वो 20 नंबर का होगा और जो थ्योरी एग्ज़ाम होगा वो 50 नंबर का होगा, ठीक है। तो हमारा जो टोटल पूर्णांक है सब्जेक्ट का वो कितने नंबर का है? 100 नंबर का है, ठीक है। 100 मार्क्स है हमारे जो है वो एक सब्जेक्ट का जो हमारा मार्क्स है, एक सब्जेक्ट का टोटल जो पूर्णांक है वो कितने न, 100 नंबर का है। और 100 नंबर में जो अलग-अलग भागों में बांटा गया है, 30 नंबर का हमारा इंटरनल एग्ज़ाम होता है, ठीक है, जिसको हम सेशनल एग्ज़ाम बोलते हैं या आंतरिक परीक्षा के नाम से जानते हैं। और 20 नंबर के प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होते हैं जिसको हम प्रायोगिक परीक्षा कहते हैं। और हमारा जो 50 नंबर बचेगा वो 50 नंबर का हमारा थ्योरी एग्ज़ाम होगा, ठीक है, जो कि सेमेस्टर के एंड में हमारा एग्ज़ाम होगा, सेंटर उसका बाहर जाएगा। आंतरिक परीक्षा हमारे कॉलेज में ही होगी, हमारे महाविद्यालय के अंतर्गत ही आयोजित की जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो है टोटल 100 नंबर का ये जो है एग्ज़ाम जो है वो होता है एक सब्जेक्ट का, ठीक। तो ऐसे ही अन्य सब्जेक्ट हैं। दूसरा जो सब्जेक्ट है practical crop production kharif crop, ठीक है, practical crop production kharif crop, ठीक है। ये तो पूरा रूप से प्रायोगिक कार्य होता है। प्रैक्टिकली जो है वो खरीफ फसल का जो प्रैक्टिकली क्रॉप फसल उत्पादन तकनीक है उसके बारे में इसमें है। तो ये 100 नंबर का पूरा प्रैक्टिकल है। मोस्टली इसमें फील्ड वर्क होता है। जो भी फसलें खरीफ सीजन की फसलें आपको आ, हमारे कॉलेज से अलॉट की जाएंगी और आपके जो सब्जेक्ट हैं, जो एग्रोनॉमी के हेड सर हैं राहुल सर के द्वारा आपको एक फसल जो है वो अलॉट की जाएगी, खरीफ फसल, और आपको फील्ड अलॉट किया जाएगा। फील्ड में आप बाकायदा जाएंगे और तमाम प्रकार की जो कल्टीवेशन पूरी जो है किसी भी फसल एक आप चूज़ करेंगे या आपको जो है जो फसल आपको दी जाएगी उगाने के लिए जो अलॉट की जाएगी क्रॉप, उसको बाकायदे आप जो है वो उसकी जितनी भी क्रॉप प्रोडक्शन टेक्निक्स हैं वो आप अपनाएंगे फील्ड में और वो सारी प्रैक्टिसेस आप करके फसल को ग्रो करेंगे, ठीक है। और उसमें बाकायदे आप साइंटिफिक तरीके से सारी चीज़ें करेंगे, कल्टीवेशन जितनी भी क्रियाएं करेंगे पूरी साइंटिफिकली पूरा जो है वो वैज्ञानिक ढंग से आप खेती उसकी करेंगे और उसके बाद फिर उसका रिजल्ट आप सारी चीज़ें जो है वो वैज्ञानिक ढंग से आप बताएँगे, ठीक है। तो ये चीज़ें प्रैक्टिकल मतलब कि ये टोटल आपका फील्ड वर्क रहेगा, आप फील्ड में जा कर के काम करोगे और फील्ड में जब जाके काम करोगे तो आप देखोगे कि खरीफ की फसलें कैसे हम कैसे किसी भी फसल का कितने किस से क्या उसकी स्पेसिंग क्या होती है फसल की, कितने टेम्परेचर पे उसका जर्मिनेशन होता है, कितने किसी कैसे उसकी वृद्धि एवं विकास कैसे होता है, कितना फर्टिलाइजर्स में दिया जाता है, कितना सिंचाई उसमें की जाती है, फसल की मैच्योरिटी स्टेज क्या होती है, कब उसकी कैसे हम कटाई करते हैं, क्या उसके कल्टीवेशन की कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस हैं, उसको हम वैज्ञानिक ढंग से जो है वो जानेंगे, ठीक है। और फसलों में जो तमाम प्रकार के विकार होते हैं, जैसे खरपतवार, फसलों के जो खरपतवार है उसको हम वीड्स को पहचानेंगे, कीट रोग को पहचानेंगे, तो हम प्रैक्टिकली रूप से जब किसी कार्य को करेंगे तो हम अच्छे ढंग से उसके बारे में जान सकेंगे। तो इसीलिए स्टूडेंट्स ये जोड़ा गया है आपके सब्जेक्ट प्रैक्टिकल क्रॉप प्रोडक्शन, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, तो ये फील्ड में आपको कराया जाएगा और इसका बाकायदे जो है प्रैक्टिकल एग्जाम होगा आपका, ठीक है। तो ये भी आपका जो है कितने नंबर का होगा, सौ नंबर का होगा, ठीक है। इसमें आपके जो है देख लीजिए, इसमें केवल हंड्रेड मार्क्स का प्रैक्टिकल है, ना कि आपका सेशनल एग्जाम है और ना ही आपका जो है वो रिटन थ्योरेटिकल एग्जाम है, ठीक है। इसके बाद आपका जो सब्जेक्ट है तीसरा, फंडामेंटल्स ऑफ प्लांट ब्रीडिंग, ठीक है, फंडामेंटल्स ऑफ प्लांट ब्रीडिंग, ठीक है, पादप प्रजनन के सिद्धांत। इसका हिंदी में क्या हुआ, पादप प्रजनन के सिद्धांत। तो इसके अंतर्गत आप मोस्टली स्टडी करेंगे कि फसल जो प्लांट ब्रीडिंग के माध्यम से कैसे फसल की नई-नई प्रजातियों को इम्प्रूवमेंट किया गया है, कैसे हाइब्रिड सीड तैयार किया जाता है, तो भी कैसे सिलेक्शन मेथड है, चयन की क्या-क्या प्रक्रियाएं हैं। तो मोस्टली इसमें फसलों के गुणों में सुधार का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। मोस्टली जो है वो फसलों के गुणों में कैसे सुधार किया गया है, कैसे नई वैरायटीज़ को रिलीज़ किया जाता है और कैसे जो है किसी भी प्रजाति को रोग एवं कीट के प्रति रेजिस्टेंस बनाया जाता है, इन सभी का अध्ययन हम करेंगे, ठीक है। तो इसके अंतर्गत हम मोस्टली जो है वो पादप प्रजनन का अध्ययन करेंगे और ये भी आपका कितने नंबर का है, सौ नंबर का है, ठीक है। इसमें आपके तीस नंबर के आंतरिक परीक्षा है और बीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल एग्जाम है और पचास नंबर का आपका थ्योरी है। इसके बाद जो अगला सब्जेक्ट है चौथा, वो है एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है। एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी इसे क्या कहते हैं हिंदी में, इसके कृषि सूक्ष्म जीव की, ठीक है, कृषि सूक्ष्म जीव की, एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी। इसके अंतर्गत हम मोस्टली क्या अध्ययन करते हैं, जो तमाम प्रकार के जो सूक्ष्म जीव हैं, ठीक है, मोस्टली आपके जो है वो ये भी एक जेनेटिक्स का पार्ट ही है, ठीक है। तो जो सूक्ष्म जीव हैं उनका क्या एग्रीकल्चर में रोल है, ठीक है। तमाम प्रकार के जो सूक्ष्म जीव हैं जैसे बैक्टीरिया, फंगस, वायरसेस, इन ये किस प्रकार से हानि पहुंचाते हैं और ये कुछ लाभकारी होते हैं, कैसे लाभ पहुंचाते हैं, तो मोस्टली इसके बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो कई सारी चीज़ें हैं इसके बारे में। इसके बाद फिर एग्रीकल्चरल फाइनेंस एंड कॉपरेशन, अगला ये भी आपका सौ नंबर का ही है, इसमें भी आपका सेम वही चीज़ है, प्रैक्टिकल भी है और सेशनल भी है और थ्योरी भी है। इसके बाद आपका इकोनॉमिक्स का पोर्शन है, एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स का पोर्शन जो है आपका, जो टॉपिक है आपका एग्रीकल्चर फाइनेंस एंड कॉपरेशन, ठीक है, एग्रीकल्चर फाइनेंस और कॉपरेशन, ठीक है, कृषि वित्त, ठीक है, आपका जो है वो क्या है, कृषि साख या वित्त जिसको कहते हैं, ठीक है, और इसका कॉपरेशन क्या है, कैसे कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के बारे में, तो मोस्टली इसमें आप जो है वो फाइनेंस क्या है, वित्त क्या है, ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या है, सहकारिता क्या है, इसके बारे में स्टडी करेंगे। एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स का पोर्शन है तो इसके बारे में मोस्टली आप जो है वो अध्ययन इसमें करेंगे, ठीक है। इसके बाद ये भी आपका टोटल सौ नंबर का है, इसमें जो है पचास नंबर का आपका जो है वो प्रैक्टिकल और सॉरी सेशनल और प्रैक्टिकल है, पचास नंबर का आपका थ्योरी है। इसके बाद farm machinery and power, farm machinery and power, ये आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का ये आपका टॉपिक है। फार्म मशीनरी एंड पावर के अंदर क्या है कि फार्म में जो है वो जो एग्रीकल्चरल फॉर्म मतलब कि आप जो खेती में उपयोग की जाने वाली प्रमुख यंत्र कौन-कौन से हैं, कौन से यंत्र किसमें काम आते हैं, तमाम प्रकार की जो कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस की जाती हैं, जैसे फसल की बुआई करना, जुताई करना, कटाई करना, इसमें जो जिन यंत्रों का उपयोग होता है उसका हम अध्ययन करेंगे। तमाम प्रकार के कैलिब्रेशन है, कैलकुलेशन है, उसका भी हम उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैसे हम जो है वो जो है किसी प्रकार की जो है मतलब कि सोइंग कल्टीवेटिंग, कैसे हम सीड ड्रिल का कैलकुलेशन करेंगे और B P H, I S, तमाम प्रकार की चीज़ें वो डिटेल से आप पढ़ेंगे। तो मोस्टली कृषि यंत्रों के बारे में अध्ययन करेंगे और उसका कैलिब्रेशन जो है वो अध्ययन इसके अंतर्गत करेंगे। यंत्रीकरण का क्या महत्व है, ठीक है, मैकेनाइजेशन का क्या महत्व है हमारे लिए, तो इनका स्टडी मोस्टली एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का आप करेंगे इसमें। और ये भी आपका जो है वो तीस और बीस और पचास का है, ठीक है, तो मैंने पहले भी इसके बारे में समझा चुकी। इसके बाद भी principle of integrated disease management, principles of integrated disease management, ठीक है, तो इसमें क्या है मोस्टली कि आपका जो इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट है, समन्वित रोग प्रबंधन, समन्वित रोग प्रबंधन का सिद्धांत। इसका मतलब क्या हुआ, समन्वित रोग प्रबंधन का सिद्धांत। तो आईडीएम जो है एक जो ये पार्ट है वो प्लांट पैथोलॉजी का पार्ट है, ठीक है, कृषि रोग विज्ञान, रो, जो पादप रोग विज्ञान है उसका ही ये एक प्रकार का टॉपिक है जो आपको पढ़ना है थर्ड सेमेस्टर में। इसके अंतर्गत रोग के प्रबंधन की जो समन्वित विधियां हैं उसका अध्ययन करना है, ठीक है, कि ज़्यादा से ज़्यादा जो जितनी भी रोग की नियंत्रण की विधियाँ हैं, चाहे वो फिजिकल मेथड हो, चाहे केमिकल मेथड हो, चाहे बायोलॉजिकल मेथड हो, ठीक है, चाहे वो अदर मेथड्स हो, उन सभी का कॉम्बिनेशन करके किस प्रकार से रोग को नियंत्रित किया जाता है। तो इसके बारे में जो इसके प्रिंसिपल्स हैं डिजीज़ मैनेजमेंट को, उसका हम स्टडीज़ के अंतर्गत करेंगे, ठीक है। तो ये भी मैं पढ़ाऊँगा आपको, इसके बारे में आपको डिटेल से आगे बताया जाएगा। तो ये भी आपका तीस और बीस और पचास का है, यानी सौ नंबर का है, ठीक है। इसमें आपके प्रैक्टिकल भी होंगे और आपका सेशनल भी होगा। इसके बाद environment study and disaster management, ठीक है, इन्वायरमेंट स्टडी और डिजास्टर मैनेजमेंट। तो ये मोस्टली आपका इन्वायरमेंट का विषय है, पर्यावरण अध्ययन का विषय है, ठीक है। पर्यावरण अध्ययन और प्राकृतिक आपदा जो है इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे कि हमारा पर्यावरण क्या है, पर्यावरण में कौन-कौन से घटक हैं, ठीक है, आपदाएं क्या हैं, आपदाएं जो है वो कैसे आती हैं, इनका एग्रीकल्चर में क्या इनका रोल है, तो तमाम चीज़ें मोस्टली एनवायरनमेंट का विषय है। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, इसका आप अध्ययन करेंगे इसके अंतर्गत। और इसमें भी आपका तीस और बीस और पचास का यानी सौ नंबर का आपका टोटल ये सब्जेक्ट रहेगा। इसके बाद स्टैटिकल मेथड, ठीक है, स्टैटिकल मेथड में जो है क्या पढ़ेंगे, आपका ये मैथमेटिकल विषय है, मैथ का विषय है, कृषि सांख्यिकी, ठीक है, एग्रीकल्चर स्टैटिक्स जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो एग्रीकल्चर स्टैटिक्स में कृषि सांख्यिकी में आप मोस्टली अध्ययन करोगे कि तमाम प्रकार के जो कृषि संबंधी आंकड़े हैं, जो क्रॉप प्रोडक्शन फसल उत्पादन के आंकड़े हैं, कैसे उनको व्यवस्थित किया जाता है, मीन मॉन मीडियन, ठीक है, केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें, ये सारी चीज़ें आप इसमें इसके अंदर अध्ययन जो है वो करेंगे। तो कृषि सांख्यिकी के अंतर्गत मोस्टली किसी चीज़ का आंकड़ा ज्ञात किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि जो उत्पादन आप देखते हो ना कि हर साल जो है वो गवर्नमेंट <clears throat> हमारे जो है वो जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है वो उत्पादन जो है वो कहाँ पर कितना, किस राज्य में कितना उत्पादन हुआ। जैसे मान लीजिए ग्रेन्स का ले लीजिए, ठीक है, ग्रेन्स में मान लीजिए कि आपका धान का ही है, धान का गेहूं का प्रति आंकड़ा दर्शित है ना कि इस साल इतना उत्पादन हुआ, इस साल इतना उत्पादन हुआ, इतना जो है वो लक्ष्य रखा गया था, इस साल इतना गेहूं का उत्पादन हुआ, धान का उत्पादन हुआ, पल्सेस का उत्पादन हुआ। तो ये सारे आंकड़े जो लिए जाते हैं वो हमारे एग्रीकल्चर स्टैटिक्स के द्वारा ही लिए जाते हैं, ठीक है। जो कृषि हमारा एग्रीकल्चर स्टैटिक्स डिपार्टमेंट है जो आपका नई दिल्ली में है, उसके द्वारा ये सारी चीज़ें ज्ञात की जाती हैं। तो इसका यही महत्व है कि कृषि में जो है वो तमाम चीज़ें जो होती हैं, आंकड़े लेना, R B D, R S C, ये सब चीज़ें इसमें हम स्टडी जो है वो करेंगे। तो ये भी आपका सौ नंबर का होता है। इसके बाद fundamental of soil and water conservation, ठीक है, fundamental of soil and water conservation, इसके अंतर्गत प्रमुख रूप से हम क्या अध्ययन करते हैं, सॉइल एंड वाटर कंजर्वेशन, ठीक है, मृदा और जल संरक्षण का सिद्धांत, मृदा और जल संरक्षण का सिद्धांत, ठीक है। इसके अंतर्गत जो है वो, जो हमारी तमाम प्रकार की मिट्टियों का जो इरोजन है, ठीक है, वाटर कंजर्वेशन मेथड क्या है, कैसे हम पानी को संरक्षित करेंगे, कैसे मृदा जो हमारी जो सॉइल के इरोजन को कैसे कम करेंगे, इन सभी का अध्ययन इसके अंदर जो है वो कम करेंगे। तो स्टडी मोस्टली जो है वो ये सॉइल साइंस का विषय है, तो इसके अंतर्गत हम ये सारी चीज़ें करें। ये भी आपका सौ नंबर का जो है वो होता है। इसके बाद डेयरी साइंस है, ये आपका एनिमल हस्बेंड्री का विषय है, ठीक है। तो डेयरी साइंस में अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे कि मिल्क क्या है, मिल्क के कौन से कौन से प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, उनका क्या महत्व है, ये सारी चीज़ें वो हम थोड़ा सा अध्ययन इसके अंदर मोस्टली मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स के बारे में स्टडीज़ में करेंगे और ये भी आपका सौ नंबर का है। इसके बाद fundamental of entomology second, fundamentals of entomology second, entomology जो विषय है कृषि कीट विज्ञान, इसको दो भागों में बांटा गया है। फर्स्ट सेमेस्टर में, सॉरी सेकंड सेमेस्टर में आपको फंडामेंटल ऑफ Entomology फर्स्ट पढ़ाया गया था और सेकंड सेमेस्टर में फंडामेंटल ऑफ Entomology सेकंड आपको पढ़ना है। तो सेकंड में आपको क्या पढ़ना है, मोस्टली आपको इंसेक्ट इकोलॉजी, कीट पारिस्थितिकी और दूसरा है आईपीएम, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। तो ये दोनों चीज़ें आपको थर्ड सेमेस्टर में अध्ययन जो है वो कृषि कीट विज्ञान के अंतर्गत करना होगा। ये सब्जेक्ट मैं पढ़ाऊँगा। तो ये सारे सब्जेक्ट जितने थे आपके जो है वो इतने सब्जेक्ट आपके हैं जो आपको जो है वो पढ़ना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, दस, ग्यारह, बारह, तो ये टोटल बारह सब्जेक्ट हैं, ये आपको थर्ड सेमेस्टर में पढ़ना होगा। स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए और इसको बिल्कुल जो है आप समझ जाइए कि यही यही सब्जेक्ट आपको पढ़ना है। इन्हीं सब्जेक्ट बारह सब्जेक्ट की आपकी एग्ज़ाम में परीक्षा आपकी होगी, ठीक है, एग्ज़ाम आपको देना होगा। तो इसके बाद हम फिर से अपने टॉपिक पे आते हैं, जो हम आप जो है आपको जो पढ़ाएंगे सब्जेक्ट उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये मोस्टली आपका जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाऊँगा वो है आपका, ठीक है, fundamental of entomology, fundamentals of entomology second, ठीक है। जो मैं आपको सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा थर्ड सेमेस्टर में वो फंडामेंटल ऑफ Entomology सेकंड, ठीक है, कृषि कीट विज्ञान का जो दूसरा पार्ट है वो मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। आपका सब्जेक्ट ये लिखा हुआ है और इसके अंतर्गत क्या आएगा आपका, इंसेक्ट इकोलॉजी आएगा यानी कीट पारिस्थितिकी आएगा और दूसरा कॉन्सेप्ट ऑफ आईपीएम। आईपीएम का मतलब क्या होता है, integrated pest management, integrated pest management, ठीक है। तो इंसेक्ट इकोलॉजी में कीट पारिस्थितिकी और कॉन्सेप्ट ऑफ आईपीएम। आईपीएम का मतलब क्या होता है, समन्वित कीट प्रबंधन, ठीक है, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, ये आप Entomology सेकंड में पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम आज सिलेबस की, क्योंकि मैं सिलेबस केवल आपके सिलेबस की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये जो सब्जेक्ट है आपका फंडामेंटल ऑफ Entomology सेकंड, इसका पाठ्यक्रम क्या रहेगा, इसका सिलेबस क्या रहेगा, तो आज मैं पहली क्लास में आपके सिलेबस के विषय में आपसे डिस्कशन जो है वो करूंगा, ठीक है। क्योंकि सिलेबस आप अगर जानेंगे कि हमको क्या पढ़ना है तो आपको किसी भी पाठ्यक्रम को, किसी भी टॉपिक को पढ़ने में बहुत ही आसानी होगी कि आपको कितना पढ़ना है, किस मात्रा में पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। जब पाठ्यक्रम आपका क्लियर रहेगा तो आप अपनी तैयारी एक स्टेप वाइज करेंगे और छः महीने में पूरा सब्जेक्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो पाठ्यक्रम पे विशेष आप लोग ध्यान दीजिए कि क्या आपको जो है वो पढ़ना है। तो मैं पाठ्यक्रम के बारे में सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आपका थ्योरी जो पोर्शन है, ठीक है, थ्योरी में आपको क्या पढ़ना है ये मैं बताऊँगा, ठीक है। तो थ्योरी में इसमें पढ़ना है, सबसे पहला टॉपिक है इंसेक्ट इकोलॉजी, ठीक है। इंसेक्ट इकोलॉजी इसको क्या कहते हैं, कीट पारिस्थितिकी, कीट पारिस्थितिकी, ठीक है। कीटों का वातावरण से क्या संबंध होता है, इसका अध्ययन हम इंसेक्ट इकोलॉजी के अंतर्गत जो है वो करते हैं। तो इंसेक्ट इकोलॉजी क्या है, इसका इंट्रोडक्शन माने इसका परिचय आपको बताएंगे। इसमें इन्वायरमेंट एंड इट्स कंपोनेंट्स, ठीक है, पर्यावरण क्या है, इसके कंपोनेंट्स क्या क्या हैं, कौन कौन से पर्यावरण के घटक हैं, उसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। और कीट पारिस्थितिकी के, ठीक है, कीट पारिस्थितिकी के भी कौन कौन से घटक हैं, इसके बारे में भी इसके अंतर्गत आप जो है वो पढ़ेंगे। इसके बाद effect of abiotic factors, abiotic factors मतलब क्या होता है, अजैविक कारक, ठीक है। तो पर्यावरण या पर्यावरण के अजैविक कारक कौन-कौन से हैं, एबायोटिक फैक्टर कौन-कौन से हैं, अजैविक कारक कौन-कौन से हैं, जैसे आपके टेम्परेचर तापमान, मॉइस्चर नमी, ह्यूमिडिटी आर्द्रता, रेनफॉल, ठीक है, वर्षा, लाइट प्रकाश, एटमॉस्फेरिक प्रेशर वायु आपका जो वायुमंडलीय दाब है, और एयर करंट हवा की गति। तो ये जितने भी आपके एबायोटिक फैक्टर्स हैं, अजैविक कारक हैं, ठीक है, जितने भी आपको इसमें बताया गया उसके बारे में आप अध्ययन जो है वो करेंगे कि कीट पारिस्थितिकी को जितने भी एबायोटिक फैक्टर्स हैं, अजैविक कारक हैं, ये कीट पारिस्थितिकी को कैसे जो है वो प्रभावित करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे इफेक्ट ऑफ बायोटिक, ठीक है। अगला टॉपिक जो रहेगा इफेक्ट ऑफ बायोटिक फैक्टर्स, ठीक है, जो आपके जैविक कारक हैं उनका क्या प्रभाव पड़ता है। पर्यावरण के दो कंपोनेंट होते हैं, मुख्य रूप से दो कंपोनेंट, दो घटक होते हैं, जैविक और अजैविक। तो जैविक में, अजैविक में इन सब का अध्ययन करेंगे और अजैविक कारक में जो है आप क्या अध्ययन करेंगे कि फैक्टर्स फूड कंप-, फूड कंपटीशन क्या होता है, ठीक है, कीटों का जो है वो भोजन में कंपटीशन क्या होता है, प्रतिस्पर्धा क्या होती है, कैसे कीट भोजन के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं, नेचुरल एंड इन्वायरमेंटल रेजिस्टेंस, ठीक है, प्राकृतिक और पर्यावरण रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोधकता क्या होती है, कैसे रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं इंसेक्ट, कैसे वो उनके रेजिस्टेंस कैपेसिटी उनमें डेवलप होती है, इसका स्टडी इसके अंतर्गत हम करेंगे, ठीक है। तो इंसेक्ट इकोलॉजी में ये अध्ययन करेंगे बाकी आगे क्या होगा, दूसरा जो हमारा पार्ट है वो होगा आईपीएम, ठीक है, क्योंकि मैंने पहले बता चुका हूँ मैं कि इंसेक्ट इकोलॉजी को दो भागों में बांटा गया है, कीट पारिस्थितिकी दो भागों में बांटा गया है। पहला आपका इंसेक्ट इकोलॉजी और दूसरा आईपीएम इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है। तो इंसेक्ट इकोलॉजी का सिलेबस मैं आपको बताया, अब आईपीएम में आपको क्या पढ़ना है ये देखता हूँ। तो ये कैटेगरी ऑफ पेस्ट, ठीक है, पेस्ट की क्या-क्या कैटेगरीज हैं, कौन-कौन सी जो है वो उसकी कैटेगरीज हैं, कितने प्रकार के पेस्ट कैसे होते हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। पेस्ट क्या होते हैं इसके बारे में भी, कॉन्सेप्ट ऑफ आईपीएम, ठीक है, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का क्या विचार है, क्या कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में स्टडी करेंगे। इसके बाद प्रैक्टिसेस क्या होती हैं, scope and limitations of IPM, ठीक है, आईपीएम का क्या स्कोप है, क्या क्षेत्र है और इसकी लिमिटेशन, इसकी सीमाएं क्या होती हैं, इसके बारे में स्टडी इसके अंतर्गत हम करेंगे। इसके बाद क्लासिफिकेशन ऑफ इंसेक्टिसाइड, ये जो टॉपिक है आपका क्लासिफिकेशन ऑफ इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है, कीटनाशी का वर्गीकरण, कीटनाशी का वर्गीकरण हम कैसे करते हैं, कैसे कीटों को हम, कैसे इंसेक्टिसाइड का क्लासिफिकेशन किया गया है, इसका हम इसके अंतर्गत अध्ययन करेंगे। और इसके बाद टॉक्सिसिटी, ठीक है, टॉक्सिसिटी का मतलब क्या होता है, विषाक्तता, ठीक है, विषाक्तता जो है वो, अ, क्या होती है, इंसेक्टिसाइड की जो विषाक्तता होती है कैसे वो प्रभावित करता है, इसका अध्ययन करेंगे। इसके बाद, अ, जो है इंसेक्टिसाइड की टॉक्सिसिटी, इसके बाद फिर फॉर्मुलेशन ऑफ इंसेक्टिसाइड। फॉर्मुलेशन में क्या होता है, फॉर्मुलेशन का मतलब क्या होता है कि कैसे इंसेक्टी जो कीटनाशी होता है उसका हम कैसे फॉर्मुलेशन तैयार करते हैं, ठीक है। जैसे हमको फसल में अप्लाई करना है, कीटनाशी को फसल में छिड़काव करना है, तो उसको कैसे हम उसका सोल्यूशन बनाएंगे, कितनी मात्रा में बनाएंगे, ठीक है, कैसे उसका फॉर्मुलेशन तैयार करेंगे, उसके बारे में हम अध्ययन इसके अंतर्गत करेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर केमिकल कंट्रोल, केमिकल कंट्रोल में क्या होता है, रासायनिक नियंत्रण, ठीक है, रासायनिक नियंत्रण क्या होता है, ठीक है, कीटों का रासायनिक नियंत्रण क्या होता है, इसका जो है वो इसका महत्व क्या होता है, इसका हैजार्डस, इसका जो है वो मतलब इसका हैजार्डस मतलब से किस प्रकार से ये नुकसान पहुंचाता है, खतरनाक कैसे होता है इंसेक्टिसाइड जो है वो, इसके बारे में, और इसकी सीमाएं क्या होती हैं, इसका अध्ययन हम करेंगे। उसके बाद फिर टॉपिक रहेगा recent method of pest control, ठीक है, recent method of pest control, ठीक है, पेस्ट जो कंट्रोल करने के कौन-कौन सी विधियां हैं, रिसेंट मेथड्स कैसे हैं, कौन-कौन से फिजिकल, बायोलॉजिकल, मैकेनिकल, ये तमाम प्रकार के कल्चरल, जो तमाम प्रकार के पेस्ट नियंत्रण की, कीट नियंत्रण की विधियां हैं, उसका क्या महत्व है, इसका अध्ययन इसके अंतर्गत हम करेंगे। इसके बाद फिर रिपेलेंट्स क्या होते हैं, ठीक है, रिपेलेंट्स क्या होते हैं, एंटीफीडेंट क्या होते हैं, हार्मोन्स क्या होते हैं, अट्रैक्टेंट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो जो कीटों के जो तमाम प्रकार के रिपेलेंट्स होते हैं, ठीक है, कीटों को दूर भगाने का काम करते हैं, एंटीफीडेंट्स क्या होते हैं इसका अध्ययन करेंगे, ठीक है, अट्रैक्टेंट्स कौन कौन से होते हैं, कैसे अट्रैक्टर होता है, हार्मोन्स क्या होते हैं, ठीक है, इन सभी का अध्ययन इसके अंतर्गत करेंगे। और गामा रेडिएशन क्या होता है, कीटों में इसके कीटों के नियंत्रण में गामा रेडिएशन का क्या उपयोग है, ये भी अध्ययन करेंगे। उसके बाद फिर इंसेक्टिसाइड एक्ट उन्नीस सौ अड़सठ, ठीक है, जो कीट विष अधिनियम, इंसेक्टिसाइड जो एक्ट था, कीटनाशी अधिनियम था उन्नीस सौ अड़सठ, वो क्या था, उसके में क्या-क्या प्रावधान किए गए थे, कैसे कब वो लागू हुआ था, उसमें क्या-क्या उसकी सीमाएँ हैं, इसका अध्ययन हम करेंगे। इसके बाद फिर उसका क्या महत्व था, इसका भी स्टडी करेंगे, उसमें क्या-क्या प्रोविज़न थे, इस, इसका भी अध्ययन करेंगे। उसके बाद फिर टॉपिक जो रहेगा application techniques of spray fluid, ठीक है, application techniques of spray fluid, ठीक, यानी कि जो स्प्रे फ्लूइड होता है, जो छिड़काव करने वाला कीटनाशी जो होता है, जो हम छिड़काव के लिए सॉल्यूशन तैयार करते हैं, फसल में छिड़काव के लिए जो कीटनाशी का फॉर्मूलेशन तैयार करते हैं, उसको हम कैसे अप्लाई करते हैं, कीट के कीटनाशी के छिड़काव की कौन-कौन सी प्रमुख विधियां हैं, उसका हम अध्ययन इसके अंतर्गत जो है वो करते हैं, ठीक है। जैसे तमाम प्रकार के मेथड होते हैं, डस्टिंग मेथड हो गया, ठीक है, और किसी चीज़ में मिला करके भी दिया जाता है, स्प्रे के रूप में दिया जाता है, तो उसका स्टडी हम डिटेल्स इसके अंतर्गत आपसे करेंगे और आपको बताएंगे भी कि कौन-कौन से इंसेक्टिसाइड अप्लाई के मेथड होते हैं। इसके बाद सिम्टम्स ऑफ पॉइजनिंग, ठीक है, यानी कि जो हमारा इंसेक्टिसाइड होता है, जो रसायन होता है, उसको हम क्योंकि मन हम अप्लाई करते हैं, कोई भी जो है वो किसान जब अप्लाई करता है तो कभी-कभी क्या होता है उसका जो है दुर प्रादुर्भाव, यानी वो हवा के साथ हमारे शरीर में चले जाते हैं और वो कई प्रकार से हमारे शरीर में जा कर के हमारे लिए जो है हमारे शरीर को जो है वो हमारी शरीर की क्रियाओं को रोक देते हैं, जिससे मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो उसका पॉइजनिंग का क्या-क्या सिम्टम्स हैं, कैसे हम उसकी पॉइजनिंग से बच सकते हैं, कैसे उसकी विषाक्तता से बचा जा सकता है। उसके बाद फर्स्ट एड क्या होता है, कैसे हम ट्रीटमेंट पहले फर्स्ट एड कैसे करते हैं, एंटीडोट्स का अप्लाई कैसे कर, दवाई हम उसकी करते हैं, इसका भी अध्ययन किया जाएगा इसके अंतर्गत। इसके बाद फिर टॉपिक रहेगा सर्वे, ठीक है। सर्वे का मतलब क्या होता है, निरीक्षण, संरक्षण, हम्म? किसी चीज़ का निरीक्षण करना, सर्वेक्षण करना, ठीक है, निरीक्षण और सर्वेक्षण, सर्वे एंड सर्विलांस, फोरकास्टिंग, ठीक है। फोरकास्टिंग मतलब क्या होता है कि कीट के लगने के पहले से, कीट के कीट के आक्रमण से, कीट का फसल में आक्रमण से पहले हम किस प्रकार से फोरकास्टिंग करते हैं, जैसे कीटों को, कीटों के कीटों को, कीटों का आक्रमण ना हो उसके पहले हम सचेत रहते हैं। जैसे तमाम प्रकार के जो है वो इंसेक्ट फोरकास्टिंग ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, बनाए गए हैं, जैसे इंसेक्ट के आक्रमण की जानकारी मिल जाए उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। इसके बाद फिर हम इंसेक्ट पेस्ट और इसका safety usage of pesticides uses, ठीक है, पेस्टिसाइड्स के उपयोग में कौन-कौन सी सावधानियां रखी जाती हैं, ठीक है, कीटनाशी या पेस्टिसाइड का जब हम उपयोग करते हैं तो उसमें कौन-कौन सी सावधानियां रखी जाती हैं, कैसे हम पेस्टिसाइड्स को अप्लाई करने से पहले क्या-क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए, जो हमारे ड्रेस हैं, जो हमारे कपड़े हैं वो कैसे कौन-कौन से हमें कपड़े पहन के कैसे हमको सर ढक के मुंह बांध के, तमाम सेफ्टी इश्यूज होते हैं पेस्टिसाइड को अप्लाई करके, अप्लाई करने से पहले, उसके बारे में हम इसके, इसमें आपको पढ़ाएंगे इस टॉपिक के अंतर्गत। तो स्टूडेंट्स ये पूरा हमारा सिलेबस था थ्योरी का, जो हम आपको इसके अंतर्गत जो है वो पढ़ाएंगे आपको इंसेक्ट सॉरी Entomology सेकेंड के अंतर्गत। ये सारे टॉपिक आपको मैं एक एक टॉपिक को पूरी तरह से मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये थ्योरी का आपका टॉपिक था। इसके बाद जो है वो प्रैक्टिकल का टॉपिक है। तो प्रैक्टिकल में मोस्टली आपका जो प्रैक्टिकल का जो टॉपिक है वो है आपका सैम्पलिंग टेक्निक्स कौन-कौन सी हैं, ठीक है, जो सैम्पलिंग की टेक्निक्स हैं वो कौन-कौन सी हैं, और estimation of insect population and damage, ठीक है, हम कैसे जो है वो कीट के द्वारा जो नुकसान है, वो कीट की जो जनसंख्या है खेत में उसको कैसे हम मॉनिटर करेंगे, कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, कैसे हम उसकी पॉपुलेशन को आकलन करेंगे, और किस प्रकार से जो है हम जो हमारा नुकसान हुआ है उसका आकलन कैसे करेंगे, तो इस सब का अध्ययन करेंगे। इंसेक्टिसाइड्स एंड their formulation, ठीक है, जो हमारा कीटनाशी होता है उसका फार्मूलेशन कैसे हम तैयार करेंगे, तो ये थोड़ा सा जो है वो आपका जो है कैलिब्रेशन का पोर्शन है, तो उसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे कैसे उसका हम फार्मूलेशन तैयार करते हैं। इसके बाद कितनी pesticides application and their maintenance, ठीक है, पेस्टिसाइड को एप्लीकेशन करने की, पेस्टिसाइड को अप्लाई करने की, प्रयोग करने की कौन-कौन सी विधियां हैं, इसका क्या महत्व है, तो ये सारे टॉपिक को हम प्रैक्टिकल के अंतर्गत आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये जो है आपको प्रैक्टिकली रूप से भी हम लैब में आपको बिल्कुल एक एक चीज़ें जो है वो ऑफलाइन भी बताएंगे, और जहाँ तक कि ऑनलाइन हो सकेगा बिल्कुल ऑनलाइन भी एक एक टॉपिक को आपको अच्छे से समझाएंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स मैं आज आपको सिलेबस के विषय में डिटेल से आपको बताया। ये सारे जितने भी आपके सब्जेक्ट के टॉपिक हैं, एक एक टॉपिक आपको पूरा डिटेल से मैं आपको पढ़ाऊँगा, और बिल्कुल आप तन आप बिल्कुल अच्छे से मेहनत करिए, मेरे साथ लगे रहिए, तो पूरे एक एक टॉपिक को आपको हमारे प्लेटफॉर्म पे एकदम पढ़ाया जाएगा। हमारे चैनल को बिल्कुल आप सभी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर न किए हो तो। तो इसमें एक एक टॉपिक आपको डिटेल से बताया जाएगा, कोई भी टॉपिक आपको छोड़ा नहीं जाएगा। एग्ज़ाम पूरा, एग्ज़ाम आने के पहले पहले तक पूरा हम सिलेबस को आपको कवर कर देंगे, बस आपको हमारे साथ लगने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप बिल्कुल बिल्कुल हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए और एक एक टॉपिक का जो है वो आप लाभ उठाते रहिए। तो आज की क्लास में स्टूडेंट्स बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में फिर हम नए टॉपिक के साथ आपसे फिर मिलेंगे और इसके बारे में आपको डिटेल से बताएंगे। अगर मान लीजिए किसी प्रकार की आपकी समस्या होती है कोई, तो आप कमेंट्स के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज की क्लास में स्टूडेंट बस इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।